हिंद महासागर से लाल सागर तक भारत की इस आंख से बचना नामुमकिन होगा। दुश्मन के लिए काल बनेगी Navy की दृष्टि। क्या है Navy की ये वो दृष्टि, इस वीडियो में जान लीजिए। दरअसल हिंद महासागर में चीन की बढ़ती घुसपैठ और अरब सागर में जहाजों पर हो रहे हमलों को ध्यान में रखते हुए भारतीय नौसेना को Drishti Drone की जरूरत पड़ी है। ऐसे में भारतीय नौसेना को पहला स्वदेशी मीडियम एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस यानी कि MALE Drone मिला है। इस ड्रोन का नाम Drishti 10 Starliner unmanned aerial vehicle है। स्वदेशी Drishti Drone की वजह से भारत की खुफिया निगरानी और टोही क्षमताओं में इजाफा होने वाला है। नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार ने कहा कि हिंद महासागर क्षेत्र में ये ड्रोन शक्तिशाली साबित होगा, जहां कई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। Drishti 10 Starliner drone को Adani defence and air force ने अपने हैदराबाद फैसिलिटी में तैयार किया है। इस ड्रोन को तैयार करने के लिए इसराइल की डिफेंस कंपनी एल्बिट सिस्टम के जरिए किए गए टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की भी मदद ली गई है। Drishti Drone पहला प्रमुख हथियार है जिसे भारतीय सैन्य बल को अडानी डिफेंस की तरफ से डिलीवर किया गया है। ये ड्रोन एल्बिट सिस्टम के हर्मिस 900 Starliner Drone का एक वेरिएंट है। तो क्या है Drishti 10 Starliner की खूबियां? तो Drishti 10 Starliner drone सभी तरह के मौसम में ऑपरेट किया जा सकता है। अडानी डिफेंस की तरफ से डिलीवर ये ड्रोन 70% स्वदेशी है। इस ड्रोन को लगातार 36 घंटे तक उड़ान भरवाई जा सकती है। ड्रोन में 450 किलोग्राम तक का पेलोड रख कहीं पर भी डिलीवर किया जा सकता है। ड्रोन में 3 हाई पॉइंट्स मौजूद हैं जो पेलोड के लिए होते हैं। जरूरत पड़ने में इसमें हथियार भी फिट किए जा सकते हैं। इस ड्रोन में 30,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ान भरने की क्षमता है। ये ड्रोन एक एडवांस खुफिया निगरानी और टोही प्लेटफॉर्म है। Drishti Drone की मेंटेनेंस जरूरत भी बहुत कम है, इस वजह से ड्रोन को ऑपरेट करना बहुत आसान है। ड्रोन में बेहतरीन एडवांस कम्युनिकेशन सिस्टम लगाया गया है, जिसमें सैटेलाइट कम्युनिकेशन और line of sight data link शामिल है, जिससे सुरक्षित तरीके से डेटा ट्रांसफर होता है। बता दें कि नौसेना प्रमुख एडमिरल हरि कुमार ड्रोन की लॉन्चिंग और इसकी डिलीवरी लेने के लिए हैदराबाद में ही मौजूद थे। उन्होंने बताया कि आपातकालीन वित्तीय शक्तियों का इस्तेमाल करके नौसेना और सेना के जरिए ऑर्डर किए गए 4 ड्रोन में से ये पहला ड्रोन है। नौसेना और सेना को दो-दो Drishti Drone डिलीवर किए जाने हैं। आने वाले महीनों में बाकी के ड्रोन की डिलीवरी होने वाली है। सशस्त्र बलों को ऐसे करीब 100 ड्रोन की जरूरत है। दरअसल पिछले कुछ सालों में समुद्र में नौसेना की चुनौतियां बढ़ गई हैं। हिंद महासागर में चीन की बढ़ती घुसपैठ ने नौसेना को उसकी निगरानी के लिए मजबूर किया है। चीनी जहाजों को अक्सर ही हिंद महासागर में देखा जाता है, जो भारत के लिए सुरक्षा चिंता पैदा करते हैं। हाल के सालों में अरब सागर भी टेंशन वाला एक नया फ्रंट बन गया है, जहां जहाजों को निशाना बनाया जा रहा है। लाल सागर में समुद्री लुटेरों ने कमर्शियल जहाजों को टारगेट किया। इन बातों को ध्यान में रखते हुए नौसेना समुद्र में बेहतर निगरानी चाहती है, जिसमें ये ड्रोन मदद करने वाला है।